नमस्कार, आप देख रहे हैं silk TV और मैं हूं आपके साथ निश गुप्ता। आइए करते हैं खबरों की शुरुआत। सबसे पहले एक नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर।
Headlines sponsored by P V Y Astra Dreams Construction Private Limited. एक चारी में आवासीय जमीन एक लाख रुपए प्रति कट्ठा।
नाथनगर विधानसभा उपचुनाव को लेकर नेता प्रतिपक्ष ने झोंकी ताकत, रोड शो कर राजद प्रत्याशी के पक्ष में मांगे वोट। महागठबंधन में सीट शेयरिंग पर समझौता नहीं होने पर पूर्व मुख्यमंत्री ने मैदान में उतारा प्रत्याशी, जीत का किया दावा। अपराध की योजना बनाते दो अपराधी हथियार के साथ गिरफ्तार, एस एस पी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी जानकारी। उपचुनाव को लेकर उत्पाद विभाग को मिली बड़ी सफलता, अट्ठाईस कार्टून शराब के साथ तस्कर गिरफ्तार। और मतदाताओं को जागरूक करने के लिए निकाला गया जागरूकता रथ, डी डी सी ने हरी झंडी दिखाकर किया रवाना। और अब खबरें विस्तार से। bhagalpur नाथनगर विधानसभा उपचुनाव को लेकर सोमवार को बिहार के पूर्व उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव ने jagdishpur के बलुआचक में चुनावी सभा को संबोधित किया। इस दौरान तेजस्वी यादव ने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार एवं केंद्र सरकार पर जमकर हमला बोला। तेजस्वी ने कहा कि डबल इंजन की सरकार के कारण बिहार में भ्रष्टाचार और अपराध काफी बढ़ गया है। वहीं तेजस्वी ने नाथनगर के श्री रामपुर, गौसाईदासपुर, हरिदासपुर, भतौरिया में रोड शो कर आम लोगों से राजद प्रत्याशी राबिया खातून के पक्ष में मतदान करने की अपील की। इससे पूर्व राजद कार्यकर्ताओं ने पूर्व उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव का श्री रामपुर के समीप जोरदार स्वागत किया। इस मौके पर युवा राजद के राष्ट्रीय अध्यक्ष बुलो मंडल, जिला अध्यक्ष डॉक्टर तिरुपति नाथ यादव सहित राजद के कई नेता मौजूद थे। हिंदुस्तान आवाम मोर्चा के प्रत्याशी अजय कुमार राय के पक्ष में चुनाव प्रचार करने bhagalpur पहुंचे पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी ने सोमवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस कर महागठबंधन पर जमकर हमला बोला। पूर्व मुख्यमंत्री ने कहा कि महागठबंधन में सीट शेयरिंग पर समझौता नहीं होने के कारण उन्होंने अपना प्रत्याशी मैदान में उतारा है। उन्होंने कहा कि महागठबंधन में कांग्रेस और राजद एक साथ चुनाव लड़ रहे हैं, जबकि वी I P party और हमने अपना प्रत्याशी मैदान में उतारा है। उन्होंने हम प्रत्याशी के पक्ष में वोट देने की अपील जनता से की है। वहीं वी I P party के राष्ट्रीय अध्यक्ष मुकेश सहनी भी राजद से काफी नाराज दिखे।
में कि अगर हम चार भाई हैं, एक बड़ा भाई है, एक छोटा भाई है, अगर एक टॉफी के लिए अगर जिद करता है बड़ा भाई से, तो बड़ा भाई का फर्ज बनता है कि उसको टॉफी दे दे। अगर वो टॉफी नहीं देता है, जिसके चलते छोटा भाई रुस जाता है, तो बड़ा भाई को उसको मनाने का भी फर्ज बनता है। और इसी सिलसिले में मनाने का मतलब यही है कि दो सीट पर वो लड़े, सब हम लोग सहयोग करने को तैयार हैं, और दो सीट पर हम लोगों को वो लड़ने दें और मदद करें, यही गठबंधन की तगाजा है। अगर इस तगाजा के विपरीत होकर के अगर हम या वो काम करते हैं तो इसका मतलब है कि हम लोग भाजपा को मदद करना चाहते हैं।
bhagalpur पुलिस ने अपराध की योजना बनाते दो अपराधी को हथियार के साथ धर दबोचा।
एस एस पी आशीष भारती ने सोमवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस कर पूरे मामले की जानकारी दी। एस एस पी ने कहा कि मीराचक गांव में गंगा नदी के किनारे कुछ अपराधियों को हथियार के साथ बैठने की सूचना मिली थी, जिसके बाद सिटी डी एस पी राजवंश सिंह के नेतृत्व में टीम का गठन किया गया। वहीं टीम में शामिल पुलिस अधिकारियों ने त्वरित कार्रवाई करते हुए मौके से दो अपराधी मीराचक निवासी किशोर कुमार एवं नवटोलिया निवासी नितिन शर्मा को दो देसी पिस्टल और आठ जिंदा कारतूस के साथ गिरफ्तार किया गया है। एस एस पी ने कहा कि पकड़े गए दोनों अपराधी का आपराधिक इतिहास खंगाला जा रहा है। वहीं पुलिस ने पूछताछ के बाद दोनों आरोपी को जेल भेज दिया।
कि मीराचक गांव में गंगा नदी के किनारे कुछ अपराधी हथियार के साथ बैठे हुए हैं और किसी आपराधिक घटना को घटित करने के लिए योजना बना रहे हैं। इस सूचना के सत्यापन तथा आवश्यक कार्रवाई के लिए एस डी पी ओ city के नेतृत्व में एक विशेष टीम का गठन किया गया था, जिसमें एस एच ओ इंडस्ट्रियल थाना और एस एच ओ सबौर एवं अन्य पुलिस बल शामिल थे। इनके द्वारा जब छापेमारी की गई तो दो अभियुक्तों को को गिरफ्तार किया गया है, जिनके पास से दो देसी हथियार बरामद हुए हैं और आठ गोली point three one five bore का बरामद किया गया है। इनसे जब पूछताछ की गई है और अनुसंधान अग्रतर किया गया है तो यह जानकारी मिली है कि यह लोग मोटरसाइकिल चोरी की घटना में भी शामिल रहे हैं और करीब आधा दर्जन से भी अधिक मामलों में इन लोगों ने अपनी संलिप्तता स्वीकार की है। मोटरसाइकिल चोरी करते हुए इनका सी सी टी वी फुटेज एक मामले में प्राप्त हुआ है, जिसमें इनकी शिनाख्त की गई है। पुलिस इन इस गिरोह के अन्य सदस्यों के गिरफ्तारी के लिए छापेमारी कर रही है।
Banka के बेलहर विधानसभा उपचुनाव को लेकर जिले में सुरक्षा व्यवस्था कड़ी कर दी गई है। इस दौरान उत्पाद विभाग की टीम ने गुप्त सूचना के आधार पर कार्रवाई करते हुए भारी मात्रा में विदेशी शराब को बरामद किया है। दरअसल उत्पाद विभाग की टीम को भारी मात्रा में झारखंड से शराब लाए जाने की गुप्त सूचना मिली थी, जिसके बाद उत्पाद निरीक्षक प्रमोद मंडल के नेतृत्व में टीम का गठन किया गया। टीम में शामिल अधिकारियों ने बौसी के साझा गांव के समीप सघन तलाशी अभियान चलाया। इस दौरान झारखंड की ओर से आ रही पिकअप वैन को जांच के लिए रोका गया। तलाशी के दौरान पिकअप वैन से अट्ठाईस कार्टून विदेशी शराब को बरामद किया गया। साथ ही पिकअप में सवार एक तस्कर को मौके से गिरफ्तार कर लिया, जबकि दूसरा भागने में सफल हो गया। वहीं उत्पाद विभाग की टीम ने गाड़ी को जब्त कर लिया है।
अर्धरात करीब रात में बारह एक बजे गुप्त सूचना मिली थी कि एक पिकअप से जो है झारखंड से शराब लेकर आने वाला है। इसके लिए निरीक्षक मद्य निषेध प्रमोद मंडल के नेतृत्व में दो टीम बनाया गया। एक हमारा चेक पोस्ट है भलजोर पर, एक टीम वहाँ थी, दूसरा एक चलंत चेक पोस्ट लगाया गया सांझो में, और सांझो वाली जो टीम थी वही टीम इस पिकअप को पकड़ी है। और इसमें अट्ठाईस पेटी शराब है, एक हजार चौवालीस बोतल है, सभी रॉयल स्टैग है विदेशी शराब, और यह शराब जो है एक लाख से अधिक का है।
नाथनगर विधानसभा उपचुनाव में वोट का प्रतिशत बढ़े, इसको लेकर सोमवार को डी आर डी ए सभागार से जागरूकता रथ निकाला गया। जागरूकता रथ को D D C Sunil Kumar, D R D A director Pramod Kumar Pandey और जिला जनसंपर्क पदाधिकारी बिंदुसार मंडल ने हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। डी डी सी ने कहा कि जागरूकता रथ के माध्यम से नाथनगर, सबौर और jagdishpur के मतदाताओं को मतदान के लिए जागरूक किया जाएगा, जिससे चुनाव में लोग अपने मताधिकार का प्रयोग करें। वहीं बिंदुसार मंडल ने कहा कि मतदाताओं को जागरूक करने के उद्देश्य से जिला निर्वाचन विभाग की ओर से जागरूकता रथ को रवाना किया गया है।
इसका मुख्य उद्देश्य है कि मतदाता जो है अधिक से अधिक संख्या में अपने मतदान का प्रयोग करें। आप अवगत हैं कि नाथनगर में उप निर्वाचन हो रहा है और इक्कीस तारीख को इसका वोटिंग होना है, तो मतदाताओं को जागरूक करने के लिए जो है रथ निकाला गया है।
bhagalpur मुगलपुरा स्थित प्रसिद्ध सूफी हजरत शाह हसन पीर बादशाह का सालाना उर्स पाक सोमवार से शुरू हो गया। दो दिवसीय उर्स के पहले दिन हुसैनाबाद मुगलपुरा से ढोल बाजे के साथ धूमधाम से गश्ती चादर निकाली गई। इस दौरान अकीदतमंद लोगों ने पूरी आस्था और श्रद्धा के साथ चादर को चूमा और मनोकामना पूरी होने की दुआ मांगी। वहीं हजरत शाह हसन पीर बाबा के उर्स पाक को लेकर दरगाह परिसर को आकर्षक रूप से सजाया गया है। दरगाह कमेटी के अध्यक्ष मोहम्मद सऊद आलम और शेर खान ने बताया कि पिछले अस्सी वर्षों से हजरत शाह हसन पीर बादशाह रहमतुल्लाह अलैह की दरगाह में कार्यक्रम आयोजित किया जा रहा है। वहीं मोहम्मद जाहिद और मोहम्मद जमील ने कहा कि चादर विभिन्न मोहल्लों का भ्रमण करते हुए पुनः दरगाह पहुंचेगा, जिसके बाद मजार शरीफ पर चादर पोशी की जाएगी। कमेटी के मोहम्मद शमशेर और अफाक ने बताया कि मंगलवार को कव्वाली का भी आयोजन किया जाएगा, जिसमें देश के प्रसिद्ध कव्वाल अशोक जख्मी और मेराज वारसी शिरकत करेंगे। उर्स के मौके पर कई उलेमा और शायर अपनी कलाम की शानदार प्रस्तुति देंगे। मौके पर मोहम्मद बेलाल, मती उर रहमान, मोंटी समेत कई लोग मौजूद थे।
यहाँ पर दो दिन का कार्यक्रम है, चौदह पंद्रह आज का दिन उर्स होता है, यहाँ पर उर्स का प्रोग्राम होता है और कल पंद्रह तारीख को शानदार कव्वाली का प्रोग्राम है और बाहर बाहर से हर लोग आते हैं, हिंदू मुस्लिम सब मिल के यहाँ पर कार्यक्रम हम लोग मनाते हैं और हम लोग अपने देश के लिए अमन चैन के लिए दुआ मांगते हैं।
देखिए, हम लोग तो ज़ाहिरीन हैं, हम लोग की यहाँ पर दुआ मन्नत मांगने आते हैं, हम लोग की दुआ कबूल हुई है यहाँ। इस अकीदे से हम लोग यहाँ आते हैं और आए हैं। और हज़रत शाह हसन पीर बाबा का बहुत बड़ा यहाँ पर रहम करम है कि इस एरिया में शांतिपूर्वक रहता है। हम लोग की दुआ भी कबूल हुई और लोग भी दुआ कबूल मन्नत जितने भी मांगते हैं सबकी दुआ कबूल होती है। इससे हम लोग की बहुत बड़ी शुभकामना है कि इसमें सब लोग को भी इसमें शरीक भी होनी चाहिए।
अस्सी साल से उर्स और कव्वाली का दोनों का प्रोग्राम चल रहा है। एक दिन आज पहला दिन चादर पोशी होती है, पूरा bhagalpur घूम के आती है, हिंदू मुसलमान सब मिल के, और यहाँ चादर चढ़ाया जाता है और उसके दूसरे दिन कव्वाली का प्रोग्राम होता है।
वक्त हो चला एक छोटे से ब्रेक का। मिलते ब्रेक के बाद आप देखते रहिए silk TV.
झूठे वादों पर चोट करो, विकास के नाम पर वोट करो। नाथनगर विधानसभा क्षेत्र के सुयोग, कर्मठ एवं शिक्षित जदयू प्रत्याशी लक्ष्मीकांत मंडल को वोट करें एवं नीतीश सरकार के हाथों को और मजबूत करें। जनता की आवाज आप सबके चहेते लक्ष्मीकांत मंडल के चुनाव चिन्ह तीर छाप क्रमांक संख्या दो पर बटन दबाएं और भारी मतों से विजयी बनाएं। जनता जिनके साथ है तो डरने की क्या बात है।
झूठे वादों का साथ अब छोड़ो, सच्चाई से अब नाता जोड़ो। नाथनगर का बेटा है डॉक्टर अशोक कुमार आलोक, सच्चा नेता है, ईमानदार, कर्मठ, शिक्षित और समाजसेवी। नाथनगर का भविष्य है यही। चुनाव चिन्ह एसी छाप क्रमांक संख्या नौ पर बटन दबाकर सबकी पसंद डॉक्टर अशोक कुमार आलोक को जिताएं, जो नाथनगर विधानसभा क्षेत्र के विकास के लिए संकल्पित हैं।
अगर शहरों में रहने की तमन्ना हो तो क्यों ना एक घर अपना हो। अगर पीवीवाई आस्था ड्रीम्स आपका अपना हो तो क्यों बाजारे महफिल में भटकना हो। P V Y Aastha dreams construction private limited लेकर आया है एक लाख रुपए प्रति कट्ठा में आकर्षक स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट। अत्याधुनिक सुविधाओं से लैस प्रोजेक्ट में पहले पोजीशन पाएं, फिर रजिस्ट्री कराएं। तीस फीट चौड़ी सड़क, नाली, चौबीस घंटे बिजली, पार्किंग, जिम, हॉस्पिटल एवं अन्य कई सुविधाओं के साथ वास्तु को ध्यान में रखकर बनाया गया मंदिर और चिल्ड्रन पार्क भी। P V Y Aastha dreams construction private limited मासिक किस्त मात्र दस हजार पर उपलब्ध, तो अभी बुकिंग कराएं मात्र इक्यावन हजार रुपये में। आवासीय जमीन मात्र एक लाख रुपए प्रति कट्ठा, तो जल्दी फोन उठाएं और संपर्क करें seven zero seven zero nine zero nine eight nine four, eight two one zero nine seven five seven six three, seven five four two nine three one five two four, six two double zero one zero double two nine seven. Balua Tola, Karela, Nathnagar, Bhagalpur.
ब्रेक के बाद एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। आइए बढ़ते अगली खबर की ओर। kahalgaon अनुमंडल के sanhola प्रखंड स्थित सिलहन खजूरिया गांव में डायरिया से हो रही मौत को लेकर स्वास्थ्य विभाग की टीम ने सोमवार को गांव का निरीक्षण किया। इस दौरान टीम में शामिल अधिकारियों ने मृत बच्चों के परिजनों से मुलाकात कर घटना के संबंध में जानकारी ली और सावधानी बरतने के उपाय बताए। Civil surgeon doctor Vijay Kumar Singh ने कहा कि गंदगी और दूषित पानी के कारण बीमारी का प्रकोप बढ़ता जा रहा है। इस दौरान सी एस ने कुएं का पानी का प्रयोग नहीं करने की बात ग्रामीणों से कही। सी एस ने कहा कि पानी के सैंपल को जांच के लिए पटना लैब भेजा जा रहा है। साथ ही डायरिया की रोकथाम के लिए गांव में कैंप लगाया गया है। सी एस ने कहा कि गांव की स्थिति को देखते हुए एक डॉक्टर और नर्स की नियुक्ति की गई है। इस मौके पर D P M Faizan Ashrafi, A C M O doctor Arun Kumar Sinha, doctor Prakash Chandra Sinha, चिकित्सा पदाधिकारी पी सी सिन्हा, स्वास्थ्य प्रबंधक मोहम्मद राशिद मंजूर सहित कई लोग मौजूद थे।
मौत का कारण तो डिहाइड्रेशन ही माना जाएगा, लेकिन जितना दो बार उल्टी और दो बार डायरिया होने पर इतना जल्दी, क्योंकि देख रहे हैं कि आक्रांत और मौत के बीच में दो अढ़ाई घंटा तीन घंटा का ही डिफरेंस है, तो इतना जल्दी ऐसा डिहाइड्रेशन तो नहीं होना चाहिए जो जिससे मौत हो जाए, लेकिन जब मौत हुई है तो कारण तो वही है। तो अभी तो हम यहाँ पानी का सैंपल लिए हैं, जो पानी लोग पीता है उसको जांच कराई जाएगी। यहाँ पर ब्लीचिंग ये सब का छिड़काव हो रहा है, टैबलेट्स जो है हेलोजन यहाँ बांटा जा रहा है।
naugachiya के रंगरा थाना क्षेत्र बनिया गांव स्थित पोखर में छठ के लिए घाट निर्माण करने गए युवक की तालाब में डूबकर मौत हो गई। मृतक युवक की पहचान भवानीपुर निवासी संजय यादव के सोलह वर्षीय पुत्र नीतीश कुमार के रूप में हुई है। घटना को लेकर बताया जा रहा है कि नीतीश अपने दोस्तों के साथ सोमवार की सुबह छठ घाट निर्माण करने के लिए तालाब गया था। इसी दौरान घाट निर्माण के बाद स्नान करने के दौरान पैर फिसलने से वह गहरे पानी में चला गया। वहीं स्थानीय लोगों के द्वारा घटना की सूचना पुलिस एवं परिजनों को दी गई, जिसके बाद मौके पर पहुंची पुलिस ने स्थानीय ग्रामीणों के सहयोग से युवक को तालाब से बाहर निकाला। इस दौरान युवक की मौत हो चुकी थी। घटना के बाद मृतक के परिजनों में कोहराम मच गया है। वहीं पुलिस ने सबको कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए अनुमंडल अस्पताल भेज दिया।
मेरा लड़का नहाने गया था ग्यारह बजे लगभग।
हम्म।
घाट बनाने के क्रम में वो मनकपुर हॉल्ट के पास डूब गया।
हम्म।
पढ़ रहा था अभी इंटर में, फर्स्ट ईयर में।
किस?
bhagalpur काली महारानी केंद्रीय समिति की ओर से देवी बाबू धर्मशाला में शहर के सभी काली मंदिर के मेयरपति और स्थानीय समिति के पदाधिकारियों की आम सभा हुई। आम सभा की अध्यक्षता ब्रजेश शाह ने की। सभा के दौरान मेयरपतियों के विचार विमर्श के बाद कोषाध्यक्ष सत्यनारायण प्रसाद ने आय व्यय का लेखा जोखा प्रस्तुत किया। आम सभा में पूरी कमेटी को भंग करते हुए नई कमेटी की घोषणा की गई। सर्वसम्मति से ब्रजेश शाह को अध्यक्ष जबकि चिरंजीवी यादव को महामंत्री चुना गया। साथ ही सुरेश यादव को कार्यकारी अध्यक्ष की जिम्मेदारी सौंपी गई। वहीं काली पूजा महासमिति के महामंत्री चिरंजीवी कुमार धुरी ने कहा कि दुर्गा पूजा की तरह काली पूजा भी शांतिपूर्ण और सद्भाव के साथ संपन्न होगा। मौके पर पूर्व महापौर डॉक्टर वीना यादव, भवेश यादव, देवाशीष बनर्जी, राजीव कांत मिश्रा समेत कई लोग मौजूद थे।
आम सभा में निर्णय पहले तो पुरानी कमेटी भंग हुई, नई कमेटी का गठन हुआ और जो निर्णय पूरे मेड़ के साथ हुई कि अब हम लोग आगे का कार्य हर साल के भांति शांति और सद्भाव से इस साल भी मनाएंगे। सारे मेड़पतियों ने आश्वासन दिया अपने महासमिति को कि आप जो निर्णय लेंगे उसके साथ हम लोग चलेंगे और इसी पे हम लोग आगे की कार्य करने के लिए अब हम लोग अपनी बैठक करेंगे और इसको सुचारू रूप से कहाँ क्या कमी बेशी रही है पीछे उसको शुद्धता के साथ और उस कमी बेशी को कम करते हुए bhagalpur के संवेदनशील को देखते हुए महासमिति इस कार्य को दो हज़ार उन्नीस का काली पूजा विसर्जन शोभा यात्रा को संपन्न करेंगे।
bhagalpur सेंट्रल मुहर्रम कमेटी की बैठक मुस्लिम हाई स्कूल में हुई। बैठक की अध्यक्षता कमेटी के संयोजक डॉक्टर फारूक अली ने की। इस दौरान मुहर्रम के अवसर पर डी जे नहीं बजाए जाने का निर्णय लिया गया। bhagalpur में पूर्व की परंपरानुसार सिया समुदाय और सुन्नी समुदाय का मातमी जुलूस और निशान जुलूस निकाला जाएगा। बैठक में तय हुआ कि सिया समुदाय की ओर से बीस OCTOBER को अलम का जुलूस, जबकि सुन्नी समुदाय के लोग इक्कीस OCTOBER को अखाड़ा जुलूस निकालेंगे। वहीं समाज सेवी मिंटू कलाकार ने दोनों समुदाय के लोगों से शांतिपूर्ण माहौल में मुहर्रम मनाने की अपील की। सेंट्रल मुहर्रम कमेटी द्वारा जिला प्रशासन से इक्कीस OCTOBER को स्थानीय अवकाश घोषित करने की मांग की गई। बैठक में बर्दी खान, भोला खान, मौलाना गुलाम सिमनानी, मोहम्मद जावेद समेत कई लोग मौजूद थे।
सेंट्रल मुहर्रम कमेटी की आज बैठक चेहल्लुम के कबल हो रही है और अगले एतवार से चेहल्लुम है और अगला एतवार बीस तारीख पड़ रहा है, जिसमें कि पूरे बिहार में छुट्टी घोषित की गई है। पिछले बैठक में सेंट्रल मुहर्रम कमेटी ने bhagalpur के प्रमंडल आयुक्त एवं उनके मातहत तमाम पुलिस अधिकारी और प्रशासनिक अधिकारी से आग्रह किया था कि इक्कीस को स्थानीय छुट्टी घोषित करें। ये पत्र, आग्रह पत्र उन्हें समर्पित कर दिया गया है। साथ ही साथ तिलका मांझी भागलपुर विश्वविद्यालय के कुलपति जी को भी आग्रह किया गया था कि इक्कीस को स्थानीय छुट्टी घोषित करें।
Munger विश्वविद्यालय शिक्षक संघ कार्यकारिणी की बैठक जे एम एस कॉलेज में आयोजित की गई। बैठक की अध्यक्षता मुक्टा अध्यक्ष प्रोफेसर अब्दुल सलाम अंसारी ने की। बैठक के दौरान डॉक्टर जितेंद्र प्रसाद सिंह और तिलका मांझी bhagalpur विश्वविद्यालय के डॉक्टर मिहिर मोहन मिश्र ने शिक्षकों की समस्या पर प्रकाश डाला। वहीं डॉक्टर ओम प्रकाश और डॉक्टर कंचन सिंह ने शिक्षकों की सेवा शर्तों पर चर्चा की। डॉक्टर शाहिद रजा जमाल ने बताया कि बैठक में शिक्षकों की बकाया राशि, सेवांत लाभ सिंडिकेट और सीनेट चुनाव कराने पर वार्ता हुई। बैठक में सर्वसम्मति से Munger विश्वविद्यालय में सभी विषयों में पी जी की पढ़ाई शुरू करने के लिए कुलपति को प्रतिवेदन देने पर सहमति बनी। मौके पर डॉक्टर विनोद कुमार सिंह, डॉक्टर ललन प्रसाद सिंह समेत कई शिक्षक मौजूद थे। बांका बेलहर मुख्य सड़क मार्ग पर सड़क हादसे में एक वृद्ध की मौत हो गई।
मृतक व्यक्ति की पहचान दोदा मसूरिया गांव निवासी विंदेश्वरी चौधरी के रूप में हुई है। घटना को लेकर बताया जा रहा है कि सोमवार की सुबह मॉर्निंग वॉक के दौरान तेज रफ्तार ऑटो ने टक्कर मार दिया, जिसमें घायल होकर विंदेश्वरी चौधरी सड़क पर गिर गया। वहीं स्थानीय लोगों की मदद से घायल को इलाज के लिए Banka अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहां डॉक्टरों ने मृत घोषित कर दिया। वहीं घटना की सूचना मिलते ही मौके पर पहुंची पुलिस ने ड्राइवर को हिरासत में ले लिया। घटना के बाद मृतक के परिजनों का रो रोकर बुरा हाल है। चलते चलते फिर से एक नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर।
Headlines sponsored by P V Y Aastha Dreams Construction Private Limited. एक चारी में आवासीय जमीन एक लाख रुपए प्रति कट्ठा।
नाथनगर विधानसभा उपचुनाव को लेकर नेता प्रतिपक्ष ने झोंकी ताकत, रोड शो कर राजद प्रत्याशी के पक्ष में मांगे वोट। महागठबंधन में सीट शेयरिंग पर समझौता नहीं होने पर पूर्व मुख्यमंत्री ने मैदान में उतारा प्रत्याशी, जीत का किया दावा। अपराध की योजना बनाते दो अपराधी हथियार के साथ गिरफ्तार, एस एस पी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी जानकारी। उपचुनाव को लेकर उत्पाद विभाग को मिली बड़ी सफलता, अट्ठाईस कार्टून शराब के साथ तस्कर गिरफ्तार। और मतदाताओं को जागरूक करने के लिए निकाला गया जागरूकता रथ, डी डी सी ने हरी झंडी दिखाकर किया रवाना। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, नमस्कार।